नमस्कार दोस्तों, आज हम amethyst के इतिहास, फ़ायदे, amethyst कैसे पहने, धार्मिक महत्व और उपयोग के बारे में बात करेंगे। मेरा नाम रेहान है। अगर आप चैनल में नए हैं, कृपया लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे दोस्तों। Amethyst का इतिहास। Amethyst का इतिहास हज़ारों साल पुराना है। इसका नाम प्राचीन ग्रीक शब्द एमेथिस्टोस से आया है, जिसका अर्थ है नशे में नहीं या शांत। यूनानियों का मानना था कि नीलम नशे को रोक सकता है और अक्सर इसका उपयोग प्याले और पीने के बर्तन बनाने में किया जाता था। प्राचीन मिस्र में सुरक्षा के लिए amethyst को ताबीज में तराशा जाता था, जबकि मध्ययुगीन यूरोप में इसे राजशाही और आध्यात्मिक शक्ति का प्रतीक माना जाता था, जिसे अक्सर राजा, रानी और उच्च पदस्थ धार्मिक शख्सियतें पहनते थे। बाइबल में वर्णित महायाजक के ब्रेस्ट प्लेट में बारह पत्थरों में से एक amethyst भी था, जो दिव्य ज्ञान और ईश्वर से संबंध का प्रतीक था। पूरे इतिहास में इसे न केवल इसकी सुंदरता के लिए बल्कि बुरी और नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने की कथित शक्ति के लिए भी सराहा गया है। Amethyst के लाभ। Amethyst अपने भावनात्मक, शारीरिक और आध्यात्मिक लाभों की विस्तृत श्रृंखला के लिए जाना जाता है। भावनात्मक उपचार। Amethyst शांति और शांति के लिए एक शक्तिशाली पत्थर है। ऐसा माना जाता है कि यह तनाव, चिंता और भावनात्मक उथल-पुथल को कम करने में मदद करता है, शांति की भावना को बढ़ावा देता है। आध्यात्मिक विकास। Amethyst अक्सर आध्यात्मिक जागरूकता और अंतर्ज्ञान को बढ़ाने से जुड़ा होता है। यह तीसरे नेत्र चक्र को खोलने में मदद करता है, जो मानसिक क्षमताओं और आध्यात्मिक अंतर्दृष्टि से जुड़ा हुआ है। सुरक्षा। यह रत्न आभा मंडल के चारों ओर एक सुरक्षा कवच बनाने, नकारात्मक ऊर्जा और मानसिक हमलों को रोकने की अपनी क्षमता के लिए प्रसिद्ध है। नींद में सहायता। ऐसा माना जाता है कि amethyst अनिद्रा में मदद करता है और दिमाग को शांत करके और चिंताओं को कम करके आरामदायक नींद को बढ़ावा देता है। शारीरिक उपचार। क्रिस्टल हीलिंग में amethyst को प्रतिरक्षा प्रणाली का समर्थन करने, सिर दर्द से राहत देने और परिसंचरण में सुधार करने के लिए माना जाता है। इसका उपयोग शरीर को हानिकारक पदार्थों से विषहरण करने में मदद करने के लिए भी किया जाता है। Amethyst किसे पहनना चाहिए? मीन, कुंभ और मकर राशि के तहत पैदा हुए लोगों के लिए नीलम आदर्श है। यह भावनात्मक संतुलन, आध्यात्मिक विकास या नकारात्मक ऊर्जाओं से सुरक्षा चाहने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए भी फायदेमंद है। Amethyst कैसे धारण करें? आभूषण, अंगूठी, हार या कंगन के रूप में पहने जाने पर नीलम सबसे प्रभावी होता है। यह इसे शरीर के करीब रखता है ताकि इसकी ऊर्जा आपकी आभा के साथ बातचीत कर सके।
आध्यात्मिक लाभ के लिए इसे हृदय या गले के चक्र के पास पेंडेंट के रूप में पहनना आदर्श है। ध्यान के दौरान ध्यान करते समय amethyst crystal को पकड़ने से आपका ध्यान गहरा करने, अपने अंतर्ज्ञान को खोलने और चेतना की उच्च अवस्थाओं से जुड़ने में मदद मिल सकती है। चांदी या सफ़ेद सोने में जड़ा हुआ amethyst पहनने की सलाह दी जाती है, खासकर यदि आप इसके शांत और आध्यात्मिक गुणों के लिए इसका उपयोग कर रहे हैं। amethyst के उपयोग। इसके गुणों का दोहन करने के लिए amethyst का उपयोग विभिन्न तरीकों से किया जा सकता है। ध्यान और उपचार। मन को चेतना के उच्च स्तर तक खोलने और आध्यात्मिक अंतर्दृष्टि को बढ़ाने के लिए ध्यान के दौरान अक्सर amethyst का उपयोग एक उपकरण के रूप में किया जाता है। घर की साज सज्जा। अपने रहने की जगह में amethyst क्लस्टर या जियोड रखने से नकारात्मक ऊर्जा को दूर करके एक शांत वातावरण बनाने में मदद मिल सकती है। आभूषण और अलंकरण। खूबसूरत आभूषण बनाने के लिए amethyst एक लोकप्रिय विकल्प है, न केवल अपने सुंदर रंग के कारण बल्कि अपने आध्यात्मिक और भावनात्मक लाभों के कारण भी। उपचार पद्धतियाँ। क्रिस्टल हीलर शारीरिक बीमारियों के इलाज, दर्द से राहत और भावनात्मक उपचार में सहायता के लिए amethyst का उपयोग करते हैं। धार्मिक महत्व। विभिन्न धार्मिक परंपराओं में नीलम का विशेष महत्व है। ईसाई धर्म। ईसाई परंपराओं में amethyst आध्यात्मिक ज्ञान और विनम्रता का प्रतीक रहा है। इसे दिव्य ज्ञान और पवित्रता के साथ संबंध के संकेत के रूप में बिशपों द्वारा अंगूठियों में पहना जाता था। इस पत्थर का उल्लेख बाइबल में महायाजक के ब्रेस्ट प्लेट पर बारह रत्नों में से एक के रूप में भी किया गया है, जो दैवीय अनुग्रह का प्रतिनिधित्व करता है। बौद्ध धर्म। बौद्ध प्रथाओं में ध्यान और आध्यात्मिक विकास में सहायता के लिए अक्सर प्रार्थना मोतियों, माला में amethyst का उपयोग किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि यह विचारों की स्पष्टता बढ़ाता है और आंतरिक शांति को बढ़ावा देता है। प्राचीन ग्रीस। यूनानियों का मानना था कि amethyst नशे को रोक सकता है और दिमाग को साफ रख सकता है। उन्होंने ज्यादतियों से बचने और मन की संतुलित स्थिति बनाए रखने के लिए amethyst के ताबीज पहने। प्राचीन मिस्र की संस्कृति। amethyst का उपयोग नुकसान से बचने और मृत्यु के बाद अच्छे भाग्य लाने के लिए सुरक्षात्मक ताबीज में किया जाता था। Conclusion. संक्षेप में कहें तो amethyst एक समृद्ध इतिहास वाला एक शक्तिशाली रत्न है, जिसे सभी संस्कृतियों और धर्मों में सम्मानित किया गया है। शांति, आध्यात्मिक विकास और सुरक्षा लाने की अपनी क्षमता के लिए जाना जाने वाला amethyst तनाव को कम करने, अंतर्ज्ञान को बढ़ाने और नकारात्मक ऊर्जा के खिलाफ ढाल बनाने में मदद कर सकता है। बेझिझक amethyst के कई लाभों का पता लगाएं और देखें कि कैसे इसकी ऊर्जा आपके जीवन को आध्यात्मिक और भावनात्मक रूप से बढ़ा सकती है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो कृपया लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करें। For more videos check out Irfan Gems. देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।